नमस्कार सबय जानालाई आज मा ब्याच्चलर इन सिविल इंजिनेरिंग को सेवेंज सेमिस्टर को डिजाइन ओव आर्सीसी एस्ट्रोक्चर को यो डिजाइन ओव बीम को यो इंपोटेंट क्वेशन लिएर उपस्तित भायको छुँँँँँँँद आम्रो पुरवांचल युँँबर्सिटी को टुढ़ाजन ट्वैन्टी वान मा सदेको कवेशा नूए तियो पनी 10 मार्क मा ता एश्कोलाई पहलामों डिजाइन स्टेप्स बुजाई दिन्छू अनि बुजन सजीलो ओंछ है ना design steps बुज्ञाय पचि बुज्न सजिलो अमेले सब नदा पहला design steps आमेले बुजिये आलशो design steps पहला इयरों तु क्या बने को सा design steps सब singly reinforced beam singly reinforced beam को design steps के होता step number one मा आमेले के गरनू परछा beam को suitable width रा depth आमेले assume गरनो परछा b बने को width हो, d बने को depth हो अब कती समा हमी ले एजूम गरना सक्छो ता बीम को effective देफ्ट आमी ले 1 by 12 अब स्पान हमी ले एजूम गरना सक्छो अथवा maximum हमी ले लियो बने 1 by 20 समा एजूम गरना मिल छो heavier load को लाई 1 by 20 अनि light load को लाई 1 by 12 समा लेजूम बने को की हो ता लेंदध विम को टोटल लेंदध को हमरो 1 by 12 अमी ले देफ्ट यजूम गरना मिल छो अब बरेथ कती यजूम गरना मिल छो gebracht बरेथ आमी ले 1 by 3rd to 1 by 2 time zhow अमीदल यजूम गरना मिल छो देट जती आको छा तेसको आधी किता 1 by 3rd टाइम सामे ले बिरेत एजुम गरना मिल छा मिनिमा आमरे ले द्विसेस अमा आमिर एजुम गरना मिल छा अब अब अबराल यो डी बने को कियो एफेक्टीब देट हो अब हमेले बीम मां ओवरल देभ पणी नीकालनू पड़ने होंच 95 mm चांद मां गिवेंच नहीं बने clear span plus effective depth by center to center of support बनेको clear span plus width of support by 2 plus width of support by 2 अब यो दूइटा मा minimum value आमरो कुन आउँछ? clear span plus effective depth रो center to center of support मा minimum value जुन आउँछ तेसे लिए आम मेरे किये गरनू पर सा effective span चाई लिनू परने हुन चाई ना चाई किया बयाल सा effective span तो यहां width of support बनेको क्यो होता? width of support लाइने bearing length पनी भनी भनी छा यहां width of support लाइ b-dash ले एजुम गरें छा width of support बनेको b-dash हो यहां पनी b-dash b-dash लाइ width of support पनी भनी भनी बनी छा अथो आ bearing length question मा यह दी given छाईन माने हमेर ले width of support अठवा bearing length 300 mm समां हमेर ले एजुम गरना सक्छो गिबें छाई बने कुणे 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 ही भाई question मा given छाई बने टेतीने हमेर ले राखना मिल छा given छाई बने तो 300 mm समां maximum 300 mm समां एजुम गरना मिल छा 300 बन्दा company गर दाऊंच तर यह बन्दा body चाई गरना हो दाई ना step number three step number three मां हमेर ले क्या गरना पर सा total load calculation गरना पर सा total factor load अनी factor bending moment निकालना पर सा अब factor load कसे निकाल सो तो total load जती आऊंच तेला हमेर ले 1.5 संगा multiply गर दिनू पर सा अने आमरे factor load आयाल सा factor load लाए w ले denote गर सो factor bending moment लाए हमेर यम यू यम यू लाए ultimate bending moment पनी बनी बनी छा अथवा factor bending moment पनी बनी बनी छा अनी w लाए factor load अथवा ultimate load पनी बनी बनी छा यम is equal to w into l effective square by 8 अना l effective बनी को तो यही बड़ा il चामरो है ना center to center अरा हमरो clear span plus effective देवत मा कुन minimum value होंच तेही आमरो बैल सा l effective को value l effective बने को effective span step number 4 बने को calculation of limiting value of bending moment step number 4 मा limiting value of bending moment को value निकालनो पर सा yam u limiting बने को के होंचा 0.36 x u maximum by d 1-0.42 x u maximum by d into bd square into f ck अब यह x u maximum बने को के होता आवा x u maximum ला आमिले के बन्च होता x u maximum maximum depth of neutral axis x u maximum बने को के हो maximum depth of neutral axis maximum depth of neutral axis neutral axis को maximum depth तो x u maximum अब आमरो steel को grade यह दी yaf e 4 से 15 बने yaks u maximum को value कती होंचा 0.48 x effective depth d यह ना अब इस्टील को grade आमरो यह iron को symbol दिये रा गरिंचा yaf e yaf e 4 से 15 बने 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 अब step नमर 5 step नमर 5 मां आमरो के होंचा हमरो yomu रो yomu लिमिटिंग मां comparison गरनू परछा कुन बड़ी छाए ना yomu को value ultimate moment अथ्वा हमरो factor bending moment limiting bending moment बन्दा यदी कम बय बने के होंचा beam आमरो के beam लागके consider गरिंचा singly reinforced beam अयदी yomu आमरो yomu limiting बन्दा body वने ते लाग आमरो के consider गरनू परछा doubly reinforced beam step नमर 5 मां आमरो के करनू परो calculation of area of reinforcement area of reinforcement निका अलसो यो formula बाठा yomu equal to 0.87 fy ast into d 1 minus ast into fy by bd into f c k अब यहां fy बने को के होता yield strength of concrete ast बने को area of tension reinforcement d बने को effective depth of beam अनि b बने को width of beam yf c k बने को के होता हुआ characteristic strength of concrete अब यह फ c k को value को सरी हमरो निकालने question मां यो हमरो के मां depend हों सा grade of concrete मां depend हों सा suppose example को लाई महीं ले दिये concrete को grade यह दी yom 20 बाय बने हमरो yf c k को value कती बैल सा 20 newton per mm square बैल सा अब आमरो unit जुन छा आमरो जैले पनी newton per mm square महीं हों छा yf c k को है ना unit आमे ले याद गरनू पर yf c k को value newton per mm square आनि बाकी yom 20 चादे चादे यहाँ बड़ा 20 लेक दियो आनि यदी grade आमरो yom 25 बाय बने yf c k को कती हों छा value 25 newton per mm square ना तो यो आमरो grade of तो आवा आमरो ले के बुझो बने yf c k को value आमरो concrete को grade जती हों छा तेती ने हों छा suppose yom 30 बाय बने yf c k क को value कती बाय 30 newton per mm square यो फोटी बाय बने yom 40 newton आना तेसरी आमिले बुझनू परशा yf y क को value के माँ depend हों छा grade of steel माँ depend हों छा आना अब अब एसमा grade of steel grade of steel आमरो yf ही 4 से 15 बाय बने yf c value कती हों छा 4 से 15 newton per mm square यदी grade of steel आमरो 5 से बाय बने step number 6 माँ चाहें आमरो क्या हों छा design of shear reinforcement shear reinforcement design गरनू परशा यसको लाए आमिले क्ये निकालनू परऊ हमिले nominal shear stress निकालनू परशा nominal shear stress माँ आमिले लाए tau b ले दिनोर गरशा tau b equal to bu divided by bd bu बने को यहां की हो ता shear force हो shear force लाए ultimate shear force हो b बने को विर्थो d बने को effective देबतो तो सब अन्दा पहला हमिले nominal shear stress निकालनू परशा तेस परची हमिले क्ये गरनू परशा percentage of steel निकालनू परशा percentage of steel pt equal to ast provided by bd into 100% उन्छा अब यो ast provided आमिले area of steel निकालनू परशा आमिले जुन बार प्रवाइड गरशो तेहां बड़ आमिले ast provided निकाल शो है ना तो अब आमिले percentage of steel निकाली सके पछी आमिले IS code हेडनू परणे होन्छा 456-2000 456-2000 महां यहां है दिदेशो कुन code हमिले हेडने हो अने राम्रेरी बुजिन छन तो है ना एसमा चाहें यो कुरा आरू हमिले विसेस गरी ध्यान दिनू परणे कुरा आओ हमिले IS code हेडना जानी है ना अने तो आर्सीसी तो गारे होन्छा है ना हमिले यो हेडनू परणे है ना हम्रो table no 19 IS code यो table no 19 यो हेरो यो code हमिले हेडनू परणे होन्छा यो है ना critical stress निकालने code table no 19 हो page no 73 हो तो एसमा हमिलो percentage of still एता दियेको होन्छा है ना PT सपोज आम्रो percentage of still आम्रो 0.21 आयो 0.15 दा 0.25 को बिच्चा मा परो सपोज आम्रो question मा grade देको चा 0.15 को लाई critical stress 0.28 0.25 0.36 यो different grade कुण grade देको चा तियो अनुसा रहेड़नू पढ़ने होंछा critical stress अनि आवा आम्रो इंटर्पोलेशन गरनू पढ़ने होंछा क्या बनेको चा कुण मा आम्रो आम्रो भ्यालू लाए गरहा percentage of still अनि आम्रो इंटर्पोलेशन निकाले आलश अनि आम्रो इंटर्पोलेशन को फर्मला आउन्ट y-y1 equal to y2-y1 by x2-x1 x-x1 अवा हम्रो इंटर्पोलेशन चेक गरश हो हो है अवा हम्रो इंटर्पोलेशन चेक गरश हो है रचेक पर minimum area of reinforcement AST minimum 0.85 BD divided by Fy Fy बनेको yield strength Step No.9 मा maximum area of reinforcement 4% of BD गरणू पढ़ने होन्छा यती design steps थी question तर्फ लागे आलो मामी है अग question बुजना साजीलो होन्छन त yoo question 2021 मा सोद्याँ simply supported beam with its effective span 4 meter carries a uniformly distributed load हम्रो एक्लियर effective span देखकाई effective span देखकाई सेवन था हम्रे फर्स स्टेप हम्रे यो गरणू पर होता यो गरणू नहीं पर होता step No.2 गरणू पर होता if not given in question question मा यदी effective span given चाहिन मनी यो गरणू पर था तर यहां ता given चाहिन था effective span था यो step हम्रे गरणू पर देख अब हम्रे यो depth रवीर्थ पनी question मा अल्डेडी given चाहिन uniformly distributed load excluding uniformly distributed load excluding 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 the self weight excluding the self weight excluding the self weight बने आमरो क्या हुँँछ तेसमा आमरो क्या बुजनू पर छा UDL आमरो self weight बाहेक UDL को load given तेसरी बुजनू पर छा excluding बने आमरो self weight पनी निकालनू पर छा excluding excluding बने को बने को including UDL plus self weight बने को 20 kNN पर मिटर इसमा self weight निकालनू पर दाइना excluding यदी भने को बने को बाहेकिया उंत्यो self weight पनी निकालनू पर छा excluding excluding बला कोईशन पनी मसी काउँ शुआ अहलो पहला यो हेरू योड़ा concept आमे लेकिये बुजनू पर छा बने ता जून बीम मां आमरो tension मात्रे बहयो बने तेस्तो बीम ला आमे लेकिये बनेशो singly reinforced beam जून बीम मां tension रर compression दुबै बहयो बने तेला आमे लेकिये बन्दिन छो doubly reinforced beam ता tension जयले पनी तला तीरा आक्ट हुन छा रर compression जयले पनी माथी तीरा आयक्ट होंचा त्यों चाहि बुझनू पर्यों कॉंसेप्ट है ना अब यहां चे यह रूम टेंशन बने कोछा टेंशन बने बितिके योकुन बीम बायाल चामर सिंगली रिंफोर्स बीम तो यह री पनी बुझछो अब नी बीम को डाइमेंशन देशा 250 इंटू कोड़ी तो 4 mm देखो अब देरे स्टुडे ना क्येंशन रिक्साहि हो और विर्थ मुह ब्युपन योपन अफो धाने उदेना तो स बदा पंधा कोम जुन हुन होंछा त्यों जा outta पनी क्य होंछा मिनिमाम ब्याल्ल्यू जुन होंछ minimum value भणे को त्यों जैले पनी के उंचा? वर्थ हुनचा है ना? वर्थ आमरो जैले पनी को गजा? देत्व बन्दा, वीम मा याद राखने, जुन, बड़ी हुनचा त्यों देत्व बड़ी हुन at ऐफेक्टि एस्पान देखो अब हम्रों YM20 ग्रेट राइ फि 4 से पंद्र देखो चब यो YM20 केको लाइ देखो चाय मेरलाए Y FCK कि निकालनागे लाइ केरेक्टरिस्टिक स्टेन Y 4 से पंद्र केको लाइ देखो फ Y निकालनागे लाइ तोल अब एर आलों एफेक्टि एस्पान एल एफेक्टि वहनेको 4 मीटर, यूदियल वहनेको 20 किलो निटर्ण पर मीटर, अनि यहां एस्टी को वैलू, एस्टी वहनेको की होता, नम्मर बार इंटु पाइडी स्क्वाइर बाई फोर, यो योड़ा फोर्मला आजे भुजनू परो, एस्टी वह एस्टी वहनेको, कती वहटा बार देखो छा, अनि तेले पाइडी स्क्वाइर फोर्स अनि मॉल्टिप्लाई गर दे बने एस्टी आयाल सा, अब यहां एस्टी पनी हामिर ले निकालनू परे ना, एस्टी पनी अल्डेडी हामिर ले गिवेन सा, क्याई पनी निकालनू पर त्यो एस्टी निकालना गुलाई ला यो सिंपल कोईशन छा दस मार्क मा नमर बार चार अनि पाई इन्टु डी कोठ हमा ट्वेंटी स्क्वाइर फोर यहां बड़ा एस्टी ग वैलू कती आऊंछा 12,56 mm² होंछा उर्थ अब बीम कथी जुन कम होंछा 2,50 depth of beam बने को यो आमरो overall depth हो क्या यो यो overall depth हो जयले पनी किये बुजने हमेरला जुन बीम को डाइमेंशन दिया होंछा त्यो जयले पनी overall depth होंचा effective depth कोईले पनी हो दे ना त्यो यो overall depth हो तिय वेरा ओवराल देफ्थ लाए क्यापिटल D ले रिप्रेजेंट गरीं छा 400 mm, अब काबर एजिम करनू पर सा, काबर लाए D' ले एजिम करें छा 50 mm, ता महीं ले क्या बने को थे, ओवराल देफ्थ बने को एफेक्टिब देफ्थ प्लास क्लियर काबर, क्लियर काबर लाए D' ता D' ता यो, sorry, D is equal to D minus D' ता यो D बने को क्यो एफेक्टिब देफ्थ तो, capital D बने को ओवराल देफ्थ अनि D' बने को और ते यहां गरी आचा एफेक्टिब देफ्थ बने को, ओवराल देफ देफ दाड़ा गटावने, 4 से बड़ा पसास गटाई बने, 3 से पसास, अब यहां 20 को लाई FCK को वैलू को थी हुँँजा, 20 Nm2 अगी बने को थे, अनि 4 से पंद्र को लाई FY को वैलू 4 से पंद्र न्यूटन पर अम्यम स्क्वार, यह थी आमरो उनिवा, अब स्वबंदा पहिला हमिला total load गिवें छा, including बंदियों तो, total load भाए, 20 Nm2, factor load आम बने को क्या आमरो 1.5 इन्टू total load हों छा, ता 1.5 इन्टू 20 बने सी, 30 Nm2, अब factor bending moment निकालनों को लाई हमिले formula यह बने को थे, यहम उकल तो, WU एल एफेक्टिव स्क्वार बाई 8, WU बने को 30 अनि एल एफेक्टिव बने को ता question मा अल्डेडी गिवें है छाए ना, यह नो गिवें ब अनि एल एफेक्टिव बने को 4 by 2 बने को 60, तेस पाचे आमरो next step मा अमरे ले calculation of limiting value of bending moment निकालनों पर छा, अब यहम यह लिमीटिग को फर्वुला हों छा, 0.36 XU maximum by D, 1-0.42 XU maximum by D, BD square into FCK, अब यहा D LCM ले आले हमिले, यह D आता आगो, D-0.42 XU maximum BD square into F, और D into D, D square बाए, यह D square, D square cancel भायो, आमरो finally कती आयो, 0.36 XU maximum into BFCK, D-0.42 XU maximum, अब चार से पंद्रों को लाए मेले के बने को थे, यहां हेरूम ता grade of still 4 से पंद्र देखो छा, चार से पंद्रों को लाए मेले, डिजाइन स्टेप्स मा अल्डेडी, डिजाइन स्टेप्स मा मेले 4 से पंद्रो लाए के बने को थे, यहां हेरूम, 4 से पंद्रों को लाए मेले, 0.48 D, 5 से बाय बने, 0.46 D है ना, ता आमरो कती होने बार, 4 से पंद्रों को लाए XU maximum by D बने को 0.48, D यता ती रग, XU maximum बने को 0.48 into D, D बने को एफेक्टिव देब्त हो क्या, एफेक्टिव देब्त आमरो कत होता, यहां हेरूम ता 350 आकोती होने एफेक्टिव देब्त है ना, 350, ते बेले 350 महीले हाल दी, कते आयो, 160 mm, ता यहां हो लिमीटिंग को फर्मला चा, 0.36 XU maximum, BD, FCK यहां बड़ा आयो, D-0.4 to X, अब बैलू पुट कर दें, XU maximum को 160, और विर्त अब बने को विर्त अब ब हम्रो ग्रेड अब इस्टिल कती हो, 20 चा, यहां बड़ा चिक्टिव देब्त बने को कती हो, 350, ते बेले 20, ते बेले 20, और एफेक्टिव देब्त बने को कती आगो थे हो, 350, यहां सदे है ना, एफेक्टिव देब 350, 0.42 XU maximum, 1160, यहां बड़ा क्याल्कुलेशन गरे रहे, यहां बड़ा, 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 के ना हमेली ले क्ये थांच एक किलो निटन मा थाउजेंट निटन हुँचान उन्छान ता हमेली ले जो में जो हमेली ले किएगगरॉ पर 1000 x 1000 पर किलो न्यूटन के गोई एक किलो न्यूटन माऊं के करने हैं 1 by 106 किलो न्यूहरोहार्न मित नाङ मतप्रलत को सब्सक्राइद को सब्सक्ति न tendency दोन पहलोहा नो simply अम्यु यह हम्यु यहन्ह लिमेंटिंग बंदाऊंसा सिंगली बिनफोर्स बीम दिधसों विह संती है मियु ज़िए डो अम्यु यह DANऄ लेंसस्ती विता सएक प्रशलेस स्यरी वर्शसेह सांदाओ सोद्स थासोंसा सिंगलायो झालो प्रस यहraw प्रस एस्टी प्रवाइड़ेड तहा हम्रो क्या वै आल साथ 12-6 बाई बी वनेको 250 इन्टो डी वनेको 350 तहाँ बी वनेको विर्थ अबीम न थिन्टो पजास अनि एफेक्टिव देव थिन्टो पजास आई ना ते वेरा अब इन्टो 100 याँ बड़ा हम्रो 1.43 आए आए ना अब सेर स्टेस्ट वननेखो B U D B D B D U到 Tara अब यह किलो नूटन लाए हाम इन ले नूटन हनभाटघ गरनी किलोडन में पर ते Renee Q 1997 इंटू तीन से पता शाज यह बड़ा हम्रो नोमिनल सीर हिस्टेश बनेगो गोफ 0.685 नूटन पर एं मे में इस्कुर आया इच हो बने अब रहने पर सेंटेज आव इस्टील है नूपरसा कि इफेरेंट ग्रेड आफ स्टील आवा आमेले पर सेंटेज आव आफ इस्टील आमें ल्ले टेवल साथ क पोलंकु का आप हें़ा यह उनिता अब इस्टिल को वैलू 1.43 आगो चा अब हेरूं ता यो 1.43 कसको कसको बिच्चामा पर आशा 1.43 अब हेरूं 1.25 रव 1.50 को बिच्चामा अम्रो के पर आता 1.43 आणा किनमने 1.25 बंदा 1.43 1.25 बंदा बड़ी चा रव 1.50 बंदा कम चा अब हेरूं 1.25 काहा है ने होता कोईशन माई 0.20 देखो थियों था फेरी जता तते एरियोंने रॉंग होन शाए ना कोईशन माई 0.20 ग्रेट देचा था 125 को लाए कती शा आमरो 0.67 अणी 1.50 को लाए 0.72 ब्यालू देखो शां था ते बेर आमिर ले क्यों ने बग 1.25 को लाए आमरो critical stress कती देखो थियों 0.67 अणी 1.43 को लाए आमिर ले निकालनू परो अणी 1.50 को लाए कती देखो थियों को लाए 0.67 लाए 0.72 मेले लेखे अवे मैले wire यक्सन मांदियेhelm dir लाए Yक्स Video li X2 li Y1, lying 2 जहले पनि याद गरने हमिर ले टोप ड्यालू लाए जहले टोप लाए जहले पनि यक्स टू रहा जुन निकालनू पड़ने छा जसको जुन पर्सेंटेज अवे ष्टील मां क्रिटिकल स्टेस निकालनू पड़ने छा तेला यक्स मानने और यता को ब्यालू लाए y1 टॉप ब्यालू लाए 0.67 लाए y1 0.72 लाए y2 y को value मेले निकाले आलचु, linear interpolation गरे रा interpolation को formula मेले बता कैचु है न अब यहां लेक दिन चु यक्स1 को value आमरो कती एजुमरे थे 1.9 पल्टाई पल्टाई फेरी हेर नू परशा है न 1.43, यक्स2 बने को आमरो 1.50 अनि तेसपची y1 बने को आमरो 0.67 अनि y2 बने को 0.72 है न y-y1 इकोल टो y2-y1 बाई x2-x1 इंटो x-x1 अब y1 को value आमरो कती 0.67 y2 को value कती 0.72 minus y1 को value फेरी कती 0.67 यक्स2 को value 1.50 यक्स1 को value 1.25 यक्स को value यक्स बने को कुनो यह 1.43 अनि-1.25 अब यहाँ बड़ा interpolation गरेर calculation गरेर बयालवाँँछा 0.706 तो y को जुन बयालवाँँछा ते बयालवाँछा critical stress अब यहर चो आमी nominal share stress आमरो जुन छा यह बन्दा कॉम छा की चाहिना अब यहरो nominal share stress आमरो 0.685 छा तो nominal share stress 0.685 छा रो critical share stress 0.706 छा डिजाइन चाहिन सेफ हुन छा यदि आमरो body body बने की हुन छा अमेरो डिजाइन आउन सेफ हुन छा अनि आमेरे ले shear reinforcement design गरनू पढ़ने हुन छा अब डिफ्लेक्शन पनी गरनू पढ़ने गरनू पढ़ने तो तो यह question 10 mark मा मात्रेश देखो चाहिन तो आवर देरे गरनू पढ़े न shear reinforcement समा गरे र छोड़ दीनू पढ़े अब design summary मा आमेरे ले width कती सा beam कती सा लेखनू पढ़े 250 mm overall depth तो beam कती सा 4 mm है न overall depth तो 4 से effective depth 350 आको थे हुन यह जे जे देखो चाहिन तो आमेरे ले गरनू पढ़े सा effective depth 350 आणी width 250 overall depth 4 से न यह चाहिन हेरो नू पढ़े अणी हामेरे ले यो beam यो beam हेरा हेरा यो beam हेरा 250 आणी यो कती ओड़ा बार सा यहवटा द्वीटा तिन ता चार ओड़ा बार ओड़ी वने कहाई सा 4 ओड़ा बार सा 4 ओड़ा बार सा कती M M को 20 M M को यहां चे एराई दिनू पड़kon योड़ा द्विटा तिन ता चार ओड़ा बार और योड़ाद मेरे लेख दिनू परो 20 M M 5 अफाई बार कती ओड़ा आको सा 256 26びda तते वेरे 266 mm² राग दिने औनी हामरो एफेक्टीब देफ बने को यो जुन बार हेर देचो नि बार देखी यहां सम्मा 350 अनि यहां देखी यहां सम्मा कावर 50 mm योटो अबराल देफ 4 mm अबराल देफ बने को यो जुझन यो बीम ते यहां यो आई प्रवाइड गरे हाँ यो चैंक बीम को कवर सम्मा कावर ओवराल देप्ट बने को कि हुँँज़ एफेक्टिव देप्ट प्लस काबर ते वेर चार से बार तो एती आमेले गरनू पढ़ने हुँँछ यो सिम्पल टाइप को कोईशन थे साथ यहरो है अब यो उन्दा गारो टाइप को पनी मा सिकाउं चो और को वीडियो मा तब साउं लाए गुडबाई टेक क्यार रह यो कोईशन आमरो पुर्वांचल इन्बरसिटी को 2021 मा सोदेगुछा स्वेर नौला साथ यहरो नेस्ट अ बात्रो टेक्पटर भाल बडिवांचल टेस्ट वीडियो माल गब हो पुर्वांचल टेस्ट लाए यहरो नेस्ट मान फज़ो इन्वेर प्लवांचल गारो प्राव्शन अवेर डिम्ज़ांचल टेस्ट